हेलो फ्रेंट्स स्वागा था आप सभी का हमारी यूटूब चेनल अग स्मार्ट स्टेडी में फ्रेंट्स आज हम इस वीडियो में देखेंगे रेलवे एन्टी पीसी लेवल वन यानी गुरूप डी और जेई के लिए मोडल प्रेक्टिस सेट नमबर 11 को और फ्रेंट्स इस वीडियो में 30 कोश्चन होंगे जेनरल साइंस, जेनरल नोलेज और करेंट एफेर्स के तो फ्रेंट्स पूरा वीडियो को दिखेगा एक भी कोश्चन को इसकीप मत करना और फ्रेंट्स इससे पहले 10 मोडल प्रेक्टिस सेट वे ने प्रोवाइड करा रखा है सारी वीडियो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वहां से आप देख सकते हो और फ्रेंट्स एक जरूरी बात ध्यान देना 30 कोस्चन है 30 में से एक कोस्चन के लिए आपको 5 सेकंड का समय दिया जाएगा आप लोग जो है मन में आणसर सोच सकते हो या कमेंट करके भी बता सकते हो लेकिन वीडियो के लास्ट में आपको कमेंट करके ये बताना है कि 30 में से कितने question correct हुए हैं तो फ्रेंट्स चलिए शुरू करते हैं सभी साथ उसे request है प्लीज सभी साथी वीडियो को like कर दिजेगा share कर दिना और channel को जरूर subscribe कर लेना जो भी साथी पहली बार channel में आये हो ध्यान दिजे साथ यो पहला question screen पे पहला question फुलहर जील भारत के किस राज में हैं साथियो इस question का answer आपको मन में सोचना है वीडियो कलास में फिर कमेंट करके बताना है ज्यान देना सभी साथ ही फुलहर जील भारत के किस राज में हैं उत्तर परदेश में यार रखना option number 20 question का सबसे अधीक मुस्लिम जनसंख्या वाला देश बन जाएगा क्या answer आएगा इस question का सभी साथ ही बताएंगे और साथियो ध्यान देना इस question का करेक्टर नस राएगा option नमबर भारत बरस दो आजर साथ तक भारत जो है सबसे अधीक मुस्लिम अबादी वाला देश बन जाएगा option number 20 question का करेक्टर सभी साथ ही याद रखना next question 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 number 3 भारत ने 5 अप्रेल को कौन सा दिवस मनाया और साथियो ध्यान देना सभी साथ ही इस question का बिलकुली करेक्टर नस राएगा option number 20 राष्टिया समुद्री दिवस 5 अप्रेल को राष्टिया समुद्री दिवस मनाया जाता है सभी साथ ही याद रखना option number 20 इस question का बिलकुली करेक्टर है next question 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 number 4 2020 ग्रिस्म कालिन ओलम्पिक की मेजबानी कौन सा सहर करेगा और साथियो इस question का करेक्टर नस राएगा option number 10 टोक्यो जापान 2020 में होने वाली ग्रिस्म कालिन ओलम्पिक की मेजबानी टोक्यो साहर करेगा जो की जापान में स्थित है इससे पहले 2016 में ब्राजील के रियो डी जेनो रियो में ओलम्पिक खेल हुआ था और प्रितिक चार वर्स के बाद ओलम्पिक खेल का आवेजन होता है तो साथियो 2016 के बाद चार वर्स के बाद 2020 में टोक्यो में खेला जाएगा याद रखना नेक्स्ट कोस्टन कोस्टन नमर फाइब हाली में किस राज ने बायू पर्दुसन को रोकने है तो इलेक्ट्रिक बसों की मंजूरी दे दी है और साथियो ध्यान देना सबी साथि इस कोस्टन का बिल्कुली करेक्ट्रेंस राइगा उप्शन नमर बी जम्मू कस्मीर जम्मू कस्मीर राज के बिधान सबा का करिकाल छे बर्स का होता है उप्शन नमर बी इस कोस्टन का करेक्ट है किसी प्रहजाती को बिलुप्त माना जा सकता है जब वह अपने प्राकृतिक आवास में देखी नहीं गई हो कितने वर्सों से साथी ओध्यान देना इस question का बिल्कुली correct answer राग option number C प्रहजाती को बिलुप्त माना जाता है अगर वह अपने प्राकृतिक आवास में देखी नहीं गई हो प्राकृतिक आवास में देखी नहीं गई हो 50 वर्सों से तो याद रखना option number C option number B 0.7% प्राकृतिक यूरनियम में कितना प्रतिसत यूरनियम होता है याद रखना 0.7% next question question number 9 GST full form नेम बताइए साथी ओध्यान देना सभी साथी इस question का बिल्कुली correct answer राग option number A goods and services tax और साथी ओध्याश्ट को भारत में कब लागू किया गया था एक जुलाई 2017 को ठीक है एक जुलाई 2017 को यह याद रखना और सबसे पहले GST लागू करने वाला देश कौन सा था फ्रांस यह भी याद रखना चलिए next question देखते है question number 10 भारत के पुरोर अक्षा मंत्री जिनों ने 1998 के पोखरन परमानों परिक्षन की देख रेक की 29 जन्वारी 2019 को मृत्यू हो गई इनका नाम बताइए बारत के पुरोर अक्षान मंत्री जिनों ने 1998 के पोखरन परमानों की परिक्षन की देख रेक की थी और इनका भी 29 जन्वारी 2019 को मृत्यू हो गई है और इनको अभी भारत रत रतन देने की घोशना की गई है याद रखना option number C, इस question का बिल्कुली correct है next question, question number 12 ललित कला अकडमी की अस्थापना कभ हुई और साथियो ध्यान देना सावी साथी इस question का correct answer रागा option number B 1954 में ललित कला अकडमी की अस्थापना 1954 में हुई थी और इसका मुख्याला निउ देली में है ये भी याद रखना next question, question number 13 हाले में कौन से देश में बीना driver के bullet train चलाई गई है साथियो very very important question अध्यान देना चीन इस question का correct है option number C चीन देश ने हाले में अभी बीना driver का bullet train चलाया है याद रखना option number C इस question का correct है next question, question number 14 OBD OVIS किसका बेग्जानिक नाम है साथियो आपको बताना है OBD OVIS किसका बेग्जानिक नाम है ज्यान देना सभी साथ ही इस question का correct चलाएगा option number D भेड की OBD OVIS किसका बेग्जानिक नाम है साथियो भेड की option number D इस question का बेलको लिक correct है next question, question number 15 कोसिका का engine किसे कहते है और साथियो इस question का correct चलाएगा option number A ribosome को याद रखना कोसिका का engine ribosome को कहते हैं और कोसिका का power house यानि power house of sale किसको बोलते हैं mitochondria को ये भी याद रखना next question, question number 16 ज्यान देना सभी साथ ही भारत में सरपर्था मस्थाफित होने वाला bank कोन सा है और साथियो याद रखना इस question का बिलकुली करेक्टर चलाएगा option number D bank of हिंदुस्तान bank of हिंदुस्तान भारत में अस्थापित होने वाला पहला bank है याद रखना next question, question number 17 हमारे एक जोड़ी नेत्र खोपड़ी में इस्थित अस्थी गतिक को क्या कहते है और साथियो ध्यान देना बहुत एच्छा question है इस question का correct answer राएगा option number C नेत्र कोटर हमारे एक जोड़ी नेत्र खोपड़ी में इस्थित अस्थी गतिक को नेत्र कोटर बोलते है याद रखना option number C इस question का correct है इस question का correct answer राएगा option number B मज्जा जिसे मेडूला बोलते है ठीक है मस्तिस्क का कौन सा हिस्षा सांस लेने को नियंत्री थे याद रखना साथियो मज्जा मेडूला next question question number 20 IPL के इतिहास में किस गेंदवाज ने सबसे पहला मेडन ओवर डाला था और साथियो याद रखना इस question का correct answer राएगा option number C मेकराथ है ना मेकराथ ने सबसे पहला मेडन ओवर डाला था IPL के इतिहास में next question question number 21 किस देश ने दुनिया की सबसे पहली hydrogen train शुरू की है साथियो very very important question है ध्यान देना सबी साथ ही किस देश ने दुनिया की सबसे पहली hydrogen train शुरू की है इस question का correct answer राएगा option number A Sudan next question question number 22 बरतमान सर्वियाई राष्टपती कोण है साथियो बताना है बरतमान में सर्विया के राष्टपती कोण है और साथियो ध्यान देना इस question का correct answer राएगा option number D Alexander Busis बरतमान में सर्विया के राष्टपती है option number D इस question का correct है याद रखना Alexander Busis next question 23 GST परिशद में सम्माली कूल सदेशो की संख्या कितनी है और साथियो इस question का correct answer राएगा option number C 33 याद रखना सभी साथि option number C इस question का बिलकुले correct है next question 24 स्वातंतरता दिवास 2018 के सुभाउसर पर परधान मंत्री ने कितने मिनट का भासन दिया और साथियो बहुत अच्छा question है याद रखना इस question का correct answer राएगा option number D 83 मिनट यानि 83 मिनट का भासन दिया था अगला question question number 25 इन में से कोन पहले भारतिय थे जिने उनके जिवन काल में ही डाक टिकट पर चितरित किया गया था और साथियो बहुत अच्छा question है याद रखना इस question का बिल्गुली correct answer राएगा option number B DK Carway DK Carway पहले भारतिय थे जिने उनके जिवन काल में ही डाक टिकट पर चितरित किया गया था और साथियो याद रखना कि पदार्थ की चोथी अवस्था क्या है ठीक है पदार्थ की चोथी अवस्था पलाजमा है ये भी याद रखना नेक्स्ट कोश्चन नमबर सता इस साथियो ध्यान देना बहुत अच्छा question है देश भक्ति गीत कदम कदम बढ़ाये जा खुसी के गीत गाये जा यहाँ जिन्दगी है कौम की तू कौम पे लुटाये जा के रचियता कौन है और साथियो याद रखना इस question का करेक्ट इन स्राइगा option number D पंडित बंसीधर सुकल option number D इस question का बिल्कुली करेक्ट है याद रखना बहुत अच्छा question है next question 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 number 28 महाभारत के अनुसार चित्र सेन, ब्रिश सेन और सत्य सेन के पिता कौन थे अर साथियो जान देना इस question का करेक्ट इन स्राइगा option number B नग्स-्कोस्चन 29 सेन समाज की कुल दे भी कौन थी साथियो बताना सेन समाज की कुल दे भी कौन थी और साथियो इस question का correct answer राएगा option number 1 नारा यानी माता सेन समाज की कुल देवी कौन थी नारा यानी माता option number 8 इस question का बिल्कुली character सभी साथ ही याद रखना अगला question question number 30 विशो की एक मात्र देवी जिसकी पीठ की पूजा की जाती है साथियो very very important question ध्यान देना विशो की एक मात्र देवी जिसकी पीठ की पूजा की जाती है और साथियो इस question का correct answer राएगा option number C ब्रह्मानी माता याद रखना option number C इस question का बिल्कुली correct है साथियो बाकी model set का link आपको वीडियो के description में मिल जाएगा वो सारी वीडियो साप लोग देख लेना लाइव क्लास के अलावा आप लोग को model practice set भी provide कराते हैं तो साथियो कैसा वीडियो लगा है कैसे question थे या आप comment करके बताना आपका क्या score रहा 30 में से कितने question आपके correct हुए है या भी comment करके बताना साथियो प्लीज सभी साथियो को like कर देना शेर कर देना अपने दुस्तों के साथ तो जो भी channel में पहले बार आएं थे channel को जरूर सब्सक्राइब कर लेना शबी से मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए जाहिन साथ यो बंदे मातरम